Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP D.EL.Ed online form 2023 के बारे में कि फॉर्म इसके स्टार्ट हो गए हैं या नहीं हो गए हैं, फॉर्म को कैसे भरना है, कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखना है, क्या गलती आपको नहीं करनी है और डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से बनवाने होंगे स्कॉलरशिप के लिए। तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। डीएलएड टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं, इसके जो फॉर्म हैं वो स्टार्ट हो गए हैं। ओके, अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर है, इस वर्ष आप एडमिशन लिए हैं डीएलएड में, तो आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। ओके, और चलिए कैसे फॉर्म भरना है एक से दो दिनों में, इसकी मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा, बिल्कुल सेम टू सेम उसी तरह आपको जो है अपना फॉर्म भरना है। ओके, उसके बाद आपको क्या करना है, फॉर्म जैसे आप लोग भर लिए तो जिस कॉलेज में आपका एडमिशन है तो वहाँ पे आपको चेक करवाना है। ओके, फिर कॉलेज वाले अगर बोलते हैं कि हाँ इसमें करेक्शन करवाइए आप लोग, इसको ऐसे करना है, ये इसको नहीं भरना है, तो फिर आपको कॉलेज वालों के हिसाब से चलना होगा, क्योंकि फॉरवर्ड कॉलेज वालों को करना है। ओके, तो मैं बताऊंगा कैसे फॉर्म भरना है, उसके बाद आपको कॉलेज में चेक करवाना है, उसके बाद जो भी कॉलेज वाले बताए कि हाँ इसमें परिवर्तन करें, उसके बाद फिर से प्रिंट आउट निकलवा के जो है करेक्शन करके कॉलेज में जाइए, फिर आप लोग फाइनल लॉक करना है। यानी कि फॉर्म आप लोग भर दिए, तुरंत फाइनल लॉक भी कर दिए और फाइनल प्रिंट आप लास्ट में जमा करने जा रहे हैं, पता लगा कि आपका फॉर्म गलत है, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। और देखिए, जिनका भी जैसे आय प्रमाण पत्र 2023 से पहले का है, 22-21 का है, तो वो नया बनवा लें, अभी समय है। मैं इसलिए नया बोल रहा हूँ, जिनका जैसे 2023 का पहले का, जिनका 2023 का है कोई दिक्कत नहीं है। अब ये 2 वर्ष का आपका डीएलएड होता है और आय प्रमाण पत्र की जो वैधता होती है वो कितनी होती है, 3 साल की होती है। तो एक आय प्रमाण पत्र में आपका जो है पूरा डीएलएड हो जाएगा, क्योंकि फिर थर्ड सेमेस्टर में आपको फॉर्म फिल करने होंगे। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि नया आप लोग बनवा लीजिए, क्योंकि अभी फॉर्म की लास्ट डेट तो 31 दिसंबर है, तो आप लोग जो है आसानी से फॉर्म को भर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आय प्रमाण पत्र जो है नई बनवाइए, अगर आपका 2023 का है तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और बाकी मैं स्पेशल वीडियो लाऊंगा कैसे आपको फॉर्म फिल करने हैं, क्या-क्या चीज़ें जो हैं करनी होती हैं, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। बाकी आय प्रमाण पत्र सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसमें, बाकी कुछ भी डॉक्यूमेंट्स इसमें नहीं लगते हैं, बस फोटो सिग्नेचर। और हाँ, आधार में अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं फीड है तो उसको करवा लीजिए, बैंक में अगर आपका नंबर नहीं सेव है तो उसको करवा लीजिए, ये दो चीज़ें करवा लीजिए आप लोग। ओके, बाकी मैं बहुत ही जल्द एक वीडियो लाने वाला हूँ कि कैसे आपको फॉर्म फिल करने हैं। तो डीएलएड बीएड टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको मिल सके। कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे आप लोग मैसेज भी कर सकते हो। Thank you so much. Wait करें आप लोग 2 दिन कम से कम उस वीडियो का। Okay, bye bye, take care.